हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे CSG versus ITT full stats plus info, dream11 stats info देखेंगे CSG vs ITT यानी tnpl मैच नंबर 5 की। लेकिन सबसे पहले आपसे मैं कहूंगा, अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़े हैं, आपको लिंक मिलेगा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में, आप ज़रूर जुड़ जाएं, वहाँ पे आपको काफ़ी हेल्प मिलती है क्योंकि यहाँ पे ही फाइनल अपडेट आता है। इसके साथ साथ अगर आपने हमें यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया, यूट्यूब पे भी आप सब्सक्राइब कर सकते हो और बेल आइकन को प्रेस कर सकते हो। दोस्तों मैच अभी भी एसएनआर कॉलेज ग्राउंड में ही हो रहे हैं कोयम्बटूर में। वहाँ की विकेट अगर आप देखोगे थोड़ी सी यूज होने के बाद स्लोइशनेस दिखा रही है। अगर आपने कल के मैचेस देखे थोड़ा सा टर्न रहा था, स्पिनर्स को फायदा मिला था, लेकिन ओवरऑल मैं तब भी यही कहूँगा कि यार यहाँ पे टीम्स को ज़्यादा देखो, जौन सी टीम स्ट्रांग है उसको फेवर करो। अभी तक मैचेस ऐसे ही हुए हैं, स्ट्रांग टीम्स ने सामने की टीम को जल्दी आउट किया है। हालांकि आज कौन सी ऐसी टीम है जो जीतनी चाहिए वो भी हम बात करेंगे, लेकिन अभी तक के चारों मैचेस आप देखो, यहाँ पे एलकेके ने ईजी डोमिनेट करके विन किया, यहाँ सीएसजी ने डोमिनेट करके विन किया, यहाँ पे भी वन साइडेड मैच देखने को मिला, यहाँ पर भी वन साइडेड मैच देखने को मिला। टोटल विकेटें अगर आप देखोगे 57 में दोस्तों 29 फास्ट हो गई हैं, 24 स्पिन को। लेकिन कल दोनों मैचेस में अगर आप देखोगे कुछ टर्न देखने को मिली थी, स्पेशली रात वाले मैच में स्पिन हुआ था बॉल, ठीक है। इसके अलावा आप रनआउट्स भी देख सकते हो, 4 रनआउट है, वो ज़्यादा मैटर नहीं करता। अब ऑक्शन की डिटेल्स अगर आप देखना चाहो, मैंने आपको बताया, देखो जितना महंगा प्लेयर उतना ज़्यादा आप समझो कि वो इंपॉर्टेंट है। एक ये भी तरीका होता है देखने का, इसी वजह से मैं आपको समझाऊंगा कि 6% वाला एन एस चतुर्वेद जो अच्छे खासे बल्लेबाज है उनका काफ़ी कम अभी तक यूज़ हुआ है। सिमिलरली राजेंद्र विवेक जिनको काफ़ी महंगे में खरीदा गया था, उन्होंने पहले मैच में कुछ नहीं किया। ये दो खिलाड़ियों पर थोड़ा खासा ध्यान दे सकते हो अगर आप डिफरेंशियल जाना चाहते हो। फर्स्ट मैच में आप कितनी भी वीडियोस देख लो, किसी ने भी आपका पी रंजन पॉल पे ओपनिंग पे नाम नहीं रखा था। मेरी वीडियो में देखो इनका नाम, मैंने पी रंजन पॉल का नाम ओपनिंग पे ही रखा था और बहुत अच्छा काम ये करके भी गए थे नारायण जगदीशन के साथ ओपनिंग पे आके। चेपॉक आज भी फेवरेट रहेगी, लेकिन अगर यहाँ पे अगर आप देखो आईटीटी की टीम को विन करना है तो साई किशोर और विजय शंकर को बेस्ट करना होगा, फिर वो विन कर भी सकते हैं। बाकी अब यहाँ पे अब दोस्तों देख रहे हो सब प्लेयर्स के रोल। सबसे पहले रोल के साथ आपको देखने को मिल रही है रिसेंट फॉर्म, आप रिसेंट फॉर्म भी देख सकते हो, मैंने आपको फर्स्ट मैच में भी दिखाई थी। संतोष शिव को इन्होंने नहीं खिलाया जिनका फॉर्म डिसेंट था, बाकी वैसे वो इनके बैकअप विकेट कीपर हैं, यदि खेलते हैं अच्छे हैं। यहाँ पे आप देखोगे पहले मैच में जीरो पे आउट हुए राजपाल सतीश, लेकिन राजगोपाल सतीश आपको बता चुका हूँ फॉर्मर आईपीएल स्टार हैं, अच्छे खिलाड़ी हैं, अच्छे बल्लेबाज हैं, लेकिन काफ़ी टाइम से नहीं खेले हैं। यहाँ पे आप देख रहे हो इनके बेस्ट प्लेयर बाबा परिजित, हरीश कुमार, और इवन अगर आप यहाँ पे संजय यादव का नाम देखो ना, Sanjay Yadav last year bowling भी करते थे, इस साल नहीं करी पहले मैच में, बट वेरी गुड प्लेयर। तो ये प्लेयर्स का खासा ध्यान रखना। बाकी फॉर्म आप रीड कर सकते हो, बॉलर्स की भी मैंने बताई है किस प्लेयर ने कितनी विकेट निकाल रखी है।
मेजर जो आज इंपॉर्टेंट बात आती है वो आती है पहले मैच का स्कोर कार्ड। इनके ओपनर्स दोनों शानदार रहे थे, पैंतीस और अट्ठासी, ठीक है, रन मारे थे पी रंजन पॉल ने, पैंतीस जगदीशन ने जो इनके बेस्ट बल्लेबाज है। बाबा ने उनतीस किए थे और दो विकेट भी निकाले थे, ध्यान रखना, भी बॉलिंग दिखाऊंगा। संजय इकतीस नवाज, संजय को काफ़ी कम गेंद मिली थी, अदरवाइज वो बड़ा डैमेज कर सकते थे। हरीश कुमार आठ, Rajgopal Satish zero, Sasidev four not out. वैसे शशिदेव इनके टू डाउन खिलाड़ी हैं, लेकिन सिचुएशन वाइज संजय यादव को भी प्रमोट किया जा सकता है अगर तेज रन चाहिए लास्ट मैच की तरह। इनकी बॉलिंग काफ़ी स्ट्रॉन्ग है क्योंकि इनके पास सिंबल सारन है, अच्छे बॉलर हैं। राहिल शाह बहुत बढ़िया बॉलर है, Ramalingam Rohit first match flop हुए लेकिन अच्छे बॉलर हैं, और एम विजू अरुण ने तो पहले ही मैच में विकेट निकाल लिए। अगर आप बॉलिंग देखना चाहो तो यहाँ पे चार ओवर बाबा ने किए थे, अट्ठाईस रन देके दो विकेट निकाले थे, बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं। चार ओवर में छठा, आठवां, दसवां और बारहवां ओवर था। इनके जो डेथ बॉलर हैं, अठारहवां और बीसवां ओवर किया था वी इजू अरुण ने, और उसी टाइम पे देखो दो ओवर अठारह पे दो, यानी दो विकेट भी निकाले थे। कहीं ना कहीं ये चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है। रामालिंगम रोहित तीन ओवर अड़तीस पे जीरो, सेकंड फोर्थ और नाइनटीन्थ ओवर था। सिंबल सारन चार ओवर तीस पे एक, सातवां, नौवां, पंद्रहवां और सत्रहवां ओवर इंपॉर्टेंट टाइम पे बॉलिंग करने आए थे, ध्यान रखना अगर पंद्रहवें सत्रहवें ओवर में आ रहे हैं इंपॉर्टेंट टाइम है। तीन ओवर आहिल शाह ने किए थे, दो ओवर हरीश कुमार ने, जो कि इनके स्ट्रॉन्ग ऑलराउंडर है, अच्छे खासे खिलाड़ी हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। भास्कर इंपैक्ट के तौर पे आए थे, दो ओवर इन्होंने भी किए थे, ग्यारहवां और तेरहवां ओवर, तो बॉलिंग विकल्प भी टीम के पास काफ़ी है। ओवरऑल इनके बेस्ट बॉलर में मैं डेफिनेटली कहूँगा यार आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा यहाँ पे सिंबल सारन का, राहिल शाह भी इंपॉर्टेंट है, और इवन अगर आप देखो बाबा भी चार ओवर कर रहे हैं और अच्छी खासी बल्लेबाजी भी है। इनके लास्ट ईयर के हीरोज थे संजय यादव और बाबा ही, दोनों ने आप देखोगे बल्ले से रन किए थे। संजय टॉप स्कोरर थे, बाबा सेकंड हाईएस्ट स्कोरर, उसके बावजूद इनकी टीम फाइनल तक नहीं पहुंची थी, जबकि इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया था। शशिदेव ने नौ मैच में दो सौ चार रन मारे थे दोस्तों, आप देख सकते हो। जगदीशन ने नौ मैच में वन एटी एट, जो कि इनके सुपरस्टार हैं, लेकिन अभी तक ज़्यादा टूर्नामेंट में नहीं चले, पिछले साल टूर्नामेंट में नहीं चले थे, उससे पिछले साल तक बेस्ट खिलाड़ी रहते थे टूर्नामेंट में स्कोरिंग में। अगर आप यहाँ पे देखो दोस्तों, सिंबल सारन सात मैच नौ विकेट है, सात मैच नौ विकेट के साथ साथ आपको दोस्तों देखने को मिलेगा राहिल की सात मैच आठ विकेट, संजय के पास छह विकेट भी थी, लेकिन फर्स्ट मैच में ओवर नहीं किया। बाबा पास नौ मैच में पांच विकेट थी, हरीश पास नौ मैच में पांच। आईटीटी के प्लेयर्स के भी आप यहाँ पे रोल्स और रिसेंट फॉर्म देख सकते हो। अनिरुद्ध सीताराम जो कि इनके अच्छे बल्लेबाज हैं, उनको काफी नीचे बल्लेबाजी मिली। के विशाल वैद्य को एज इंपैक्ट बल्लेबाज लेके आए थे, अच्छे खिलाड़ी हैं और महंगे में भी रखे हैं। एन एस चतुर्वेद का रिकॉर्ड डिसेंट ही रहा है, लास्ट ईयर एक पचहत्तर की नॉक की आई थी, लेकिन अब ओपनिंग पे आ रहे हैं, लास्ट ईयर मिडिल ऑर्डर में खेले थे। राजेंद्र विवेक को बॉलिंग नहीं मिली, जो सरप्राइजिंग था क्योंकि ऑक्शन में बहुत महंगे में लिए गए थे, काफ़ी ज़्यादा महंगे में लिए गए, तो आप एक्सपेक्ट करते हो काफ़ी काम भी मिलेगा, लेकिन वो काम नहीं देखने को मिला। अब यहाँ पे आप इनके जो देख रहे हो मेन खिलाड़ी आर साई किशोर निकल के आ रहे हैं, पेरिया स्वामी अच्छे बॉलर हैं और डेथ में भी आते हैं, लेकिन फर्स्ट मैच विकेटलेस रहे थे। स्कोरिंग देखोगे तो ज़्यादा कुछ नहीं देखने को मिलेगा, टीम काफ़ी ख़राब खेली थी पहले मैच में। जो आपको मेजर अच्छा स्कोरिंग देखने को मिल रहा है वो आपको देखने को मिलेगा तुषार रहेजा इनके विकेट कीपर के तैंतीस रन, इसके बाद सोलह रन विशाल वैद्य जो इंपैक्ट प्लेयर थे, फिर नीचे लोअर ऑर्डर में थोड़े से रन आए थे वो भी दस ग्यारह के करीब ही। बॉलिंग इनकी सॉर्टेड है क्योंकि बॉलिंग में ज़्यादा बॉलर यूज़ नहीं हुए थे। इंपैक्ट बॉलर के तौर पे यहाँ पे आपको देखने को मिले थे विजय माफ़ करना, जी पेरिया स्वामी बॉलिंग करके ये निकल गए थे। अगर आप देखोगे चार ओवर छियालीस पे ज़ीरो हैं दोस्तों, काफ़ी हद तक अगर आप समझो एक प्लेयर चार ओवर छियालीस पे ज़ीरो डाल रहा है तो आप समझोगे ख़राब है, लेकिन ओवर देखो अठारहवां और बीसवां ओवर भी इस खिलाड़ी का था। जब अठारहवां और बीसवां ओवर भी इनका है तो आपको ये चीज़ समझ में आ रही है कि ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फोर, क्योंकि ये चार ओवर भी डाले और अठारहवां बीसवां भी, तो पेरिया स्वामी इंपॉर्टेंट है। बट मणिगंदन एक ओवर चौदह पे जीरो, एक ही ओवर मिला, जो कि अच्छे खासे स्पिनर बॉलर हैं, बट सिर्फ एक ओवर मिला। तीन ओवर अजीत राम जो कि एक्सपीरियंसड है, बट तीन ही ओवर मिले। भुवनेश्वर को चार ओवर मिले। आर साई किशोर तो चार ओवर डालेंगे ही, विजय शंकर भी इंपॉर्टेंट है। ये दो इनके मेन खिलाड़ी हैं, इन दोनों को नहीं छोड़ना। सामने बाबा परजित जगदीशन है, उनको नहीं छोड़ सकते, संजय यादव को नहीं छोड़ सकते। ऐसे ही इस टीम में विजय शंकर और आर साई किशोर को तो छोड़ना ही नहीं है। बाकी के प्लेयर्स पे गेम खेलो, लेकिन ये खिलाड़ी को किसी भी हालत में मत छोड़ो। आईटीटी के लास्ट ईयर के स्टैट्स में के विशाल वैद्य इनके टॉप स्कोरर थे, छः मैच एक सौ छियानवे, आठ मैच एक सौ अस्सी एन एस चतुर्वेद, अनिरुद्ध सात मैच वन फिफ्टी वन। बल्लेबाजी ही स्ट्रगल था, वो आज भी स्ट्रगल है इनका, लेकिन विजय शंकर डेप्थ देते हैं। साई किशोर बेस्ट बॉलर हैं, छह मैच ग्यारह विकेटें, अजित राम दस में दस, पेरिया स्वामी सात में पाँच, राजेंद्र विवेक सात में पाँच। विवेक ने लास्ट टाइम रन भी मारे थे सात मैच में एक सौ सात रन, आपको नाम देखने को मिल रहा है एकदम सेकंड लास्ट पोजीशन पे, लेकिन अभी तक इस टूर्नामेंट में ज़्यादा कुछ नहीं किया। Exchange22 पे दोस्तों आपको यहाँ पे ट्रेडिंग वाइज सेक्शन में एशेज मिल जाएगी। अब एशेज स्टार्ट हो गई है, लेकिन अभी हम tnpl की बात करें तो इसके आज के प्लेयर्स देखते हैं। मैंने फिलहाल क्या किया, देखो यार ज़्यादा तो मैंने कोई प्लेयर अभी तक नहीं लिए। संजय यादव का एक शेयर लिया था, लेकिन इनका रेट भी बढ़ गया है। और दोस्तों बॉलिंग इन्होंने फर्स्ट मैच नहीं करी थी, ध्यान रखना। लेकिन जो इंपॉर्टेंट है विजय शंकर, वो तो सोल्ड आउट ही हो गए हैं। मैंने दो शेयर लिए थे और मैं खुद अब सोच रहा हूँ इनको तो सोल्ड आउट कर दिया। थोड़ा डिफरेंट खेलना है तो आप राजेंद्रन विवेक को रख सकते हो, लेकिन इन्होंने लास्ट मैच बॉलिंग नहीं करी। बाकी यहाँ पे मैं ज़्यादा किसी पे गौर नहीं करना चाहूँगा। चतुर्वेद खराब खिलाड़ी नहीं है, ओपनिंग पे है, तो आप ट्राई भी कर सकते हो सत्ताईस में। अगर आपने Exchange22 डाउनलोड नहीं करी, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है, कोड आपका रहेगा फोरकास्ट, डाउनलोड करते ही आपको फिफ्टी रुपीज़ मिलेंगे और फिफ्टी रुपीज़ आपको एक्स्ट्रा मिल जाएंगे जो फुल्ली कैश रहेगा अगर आप केवाईसी करते हैं अपनी। दोस्तों जब आप यहाँ पे विकेट कीपिंग में आएंगे तो आपको जगदीशन मिलेंगे, पी रंजन पॉल, टी रहेजा। तीनों ने फर्स्ट मैच में अच्छा खेला था। स्पेशली यहाँ पे देखोगे अस्सी रन की नॉक खेली थी पी रंजन पॉल ने, लेकिन टीम के लिए विकेट कीपिंग और बेहतर बल्लेबाजी विकल्प जगदीशन है जिनको मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ। आप रंजन पॉल को भी रख सकते हो और रहेजा को भी, क्योंकि रहेजा ओपनिंग और विकेट कीपिंग दोनों कर रहे हैं, जबकि गणेश बतौर बल्लेबाज खेले लेकिन कुछ खास नहीं कर पाए। तो मैं ये तीनों को ही लेकर चल रहा हूँ, लेकिन हो सकता है मेरी फाइनल टीम में आपको रिस्क दिख जाए इनमें से किसी एक पे। ये मैच थोड़ा रिस्की रहेगा, पहले मैचेस में ज़्यादा मजा आता है तब तक लोगों को नॉलेज कम होती है, लेकिन अब सिलेक्शन बेस्ड ही टीम्स चल रही हैं, क्योंकि लोग देखेंगे यार इस प्लेयर ने इतने पॉइंट दिए तो वो ले लेंगे अच्छे खासे गेम चेंजर। तो कुछ अगर ट्राई करना है तो ऐसे प्लेयर को ट्राई आउट करना जो एक्चुअली अच्छे प्लेयर हो लेकिन फर्स्ट मैच में फ्लॉप हुए थे, क्योंकि उन पे लोगों का कम ध्यान होगा। मैं ऐसे प्लेयर आपको बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले संजय यादव को लूंगा, बल्लेबाजी सेक्शन में सबसे अच्छे खिलाड़ी हैं। वैसे तो स्पिन भी बढ़िया करते हैं, लेकिन लास्ट टाइम इनको बॉलिंग में मौका नहीं मिला था, कैचिंग पोजीशन में भी रहते हैं, ठीक है।
आर सतीश आपको बता दूं कि सीधा सीधा बहुत ही बढ़िया आईपीएल टैलेंट रह चुके हैं। ये I think Kolkata, Mumbai and if I am right Punjab से भी खेल चुके हैं, दो तीन आईपीएल टीम से खेले हैं, ज़्यादा मौके नहीं मिले थे, but one of the IPL seasons में टीम के लिए रेगुलर थे, तब मुझे याद है मुंबई से काफ़ी खेलते थे। कहानी कुछ ऐसी रही है, वो फर्स्ट सीजन था if I am right, कहानी कुछ ऐसी रही है कि अब ये बॉलिंग कम कर रहे हैं, उस टाइम मीडियम पेस करते थे, फील्डर ये ज़बरदस्त है, बल्लेबाजी इनको एंड में मिल रही है। बट चतुर्वेद ये वो खिलाड़ी बन सकते हैं जिन पे ज़्यादा लोग ध्यान नहीं दे रहे। चतुर्वेद काफ़ी चतुर खिलाड़ी भी हैं, ओपनिंग पर भी हैं, काफ़ी महंगे में भी लिए गए हैं आठ लाख में, तो कुछ अच्छा तो होगा। और लास्ट ईयर इनकी एक 75 की नॉक भी थी, तो कहीं ना कहीं ट्राइबल रहेंगे। डिफरेंशियल के तौर पे आप चतुर्वेद को ट्राई कर सकते हो। और यदि आप ऐसे प्लेयर हो जो ऐसी जगह खेलते हैं जहां आपको दो बल्लेबाज लेने हैं, तो आप साथ में के विशाल वैद्य को रखना, ये अपनी टीम के हाईएस्ट स्कोरर थे। If not आप आर सतीश पे रिस्क ले सकते हो। बाकी के प्लेयर्स खेले नहीं, और अगर कोई खेलता है तो उसमें शिव पे थोड़ा ध्यान रख सकते हो। राधा कृष्णन भी ठीक है, लेकिन शिव ज़्यादा अच्छे खिलाड़ी हैं। ऑलराउंडर्स में दोस्तों विजय शंकर को आपको रखना ही है, काफ़ी अच्छे खिलाड़ी हैं और काफ़ी बढ़िया खेलते हैं। बी अपराजित यानी बाबा अपराजित टीम के कप्तान हैं, चार ओवर भी करते हैं, दो विकेट भी चटकाए थे, बल्ले से भी रन किए थे उनतीस, इंपॉर्टेंट रहेंगे। देन हरीश कुमार है, one of the star allrounders, TNPL में काफ़ी बढ़िया खेलते हैं, राइट आर्म मीडियम पेस के साथ आपको बल्लेबाजी ऑफर करते हैं, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। भुवनेश्वरन को भी सिलेक्ट कर सकते हो बतौर बॉलर। आप देखोगे तो इन्होंने दो ओवर किए थे, आप कीजिएगा पूरे चार ओवर किए थे, लेकिन इनको विकेट एक ही मिला था, दस बारह रन भी इन्होंने किए थे। ट्राइबल हैं बट अभी मैं थोड़ा सोच विचार में हूँ और मैंने सिलेक्ट नहीं किया। राजेंद्र विवेक जो एक्चुअली अच्छे प्लेयर हैं, इनका फर्स्ट मैच में फ्लॉप आया। तो जब मैंने आपको बोला कि ऐसे प्लेयर्स पे गौर करना जिन पे ज़्यादा लोग गौर नहीं करेंगे, तो उसमें आर विवेक, एन एस चतुर्वेद ऐसे खिलाड़ियों की बात है। पार्था शास्त्री, एल राज, बी अपन जो कि एक्चुअली इकलौते मैच में अपने tnpl में तीन विकेट निकाले हैं, उनको अभी टीम मौका नहीं दे रही। बॉलिंग में Ravi Srinivasan, Sai Kishore must have best bowler हैं जो कि बल्लेबाजी भी करते हैं, गुजरात टाइटंस से आईपीएल भी खेले थे, तो इनको किसी भी कीमत में मत छोड़ना। सिंबल सारन अच्छे हैं, एक इंपॉर्टेंट टाइम पे बॉलिंग भी करते हैं। राहिल शाह भी अच्छे हैं, सीएसजे की टीम की बॉलिंग स्ट्रॉन्ग है और मैं इनको बैक भी कर रहा हूँ। अरुल इनके डेथ बॉलर बन के आए थे, लास्ट मैच में दो ओवर किए थे, डेथ में विकेट मिले थे, आप ट्राई कर सकते हो। रॉकी इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे आए थे, विकेटें निकाली थी। अजित राम एक्सपीरियंस प्लेयर हैं, लेकिन फर्स्ट मैच फ्लॉप रहे थे, तो ये बॉलिंग सेक्शन के वो खिलाड़ी हैं, फर्स्ट मैच फ्लॉप लेकिन अच्छे हैं। सिमिलर कहानी Periya Swamy, Ramalingam Rohit not a bad player, लेकिन ये तीनों खिलाड़ी ऐसे हैं कि इन पे रिस्क है, सिलेक्शन कम है, लेकिन इनमें से अगर आपने सही बॉलर चूज कर लिया आपकी गेम बन जाएगी। और मैंने अभी पेरिया स्वामी को चूज़ किया, अगर आपको याद होगा इनका अठारहवां और बीसवां ओवर था, चार ओवर छियालीस पे जीरो रन खा के नेगेटिव पॉइंट दिए, लेकिन जो बंदा अठारहवां बीसवां ओवर कर रहा है मैं उसको ट्रस्ट कर सकता हूँ। तो ये मेरी फिलहाल टीम बनी है, लेकिन जहाँ पे आपको तीन बल्लेबाज रखने हैं आप राजगोपाल सतीश को रख सकते हो, एन एस चतुर्वेद को तो रख ही लीजिएगा, और इसके अलावा भी आपके पास ऑप्शन है जो मैंने आपको नेम करी हैं, जिसे कि आप यहाँ पे देख ही सकते हो इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे आने वाले के विशाल वैद्य की बात। अब ये दोस्तों हमारा टीम कॉम्बिनेशन बना है। सीवीसी के तौर पे बेस्ट खिलाड़ी बाबा और विजय शंकर रहेंगे, क्योंकि दोनों ने लास्ट मैच में चार ओवर भी किए थे और दोनों बल्लेबाजी भी अच्छी करते हैं, तो ऐसे ही खिलाड़ी बेस्ट रहते हैं। लेकिन संजय यादव का ध्यान रखना, ग्रैंडली कैप्टन सीधा करना।
इसके अलावा Harish Kumar grand league captain कर सकते हो। बॉलिंग में बेस्ट जो कैप्टनसी ऑप्शन है रवि श्रीनिवासन, साई किशोर। तो ये जो चार खिलाड़ी हैं इनके ऊपर गेम ज़्यादा खेलना ग्रैंड लीग में। मैंने अपना स्मॉल लीग में कैप्टनसी विजय शंकर को दिया है, वाइस कैप्टनसी बाबा को। आप चाहो इसको रिवर्स भी कर सकते हो क्योंकि आप देख ही रहे हो मेरी टीम में सात खिलाड़ी सीएसजी के हैं, चेपॉक सुपर गिलीज यानी कि उनकी टीम है भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग। तो अगर आपको कप्तानी देनी है बाबा को, आप दे भी सकते हो। मैं अब आपको मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। कोशिश करेंगे एशेज़ की वीडियो आए तो अपडेट तो जरूर आएगा टेलीग्राम पे, तो टेलीग्राम पे जुड़ जाना क्योंकि एशेज़ का अलग क्रेज़ है, लेकिन कोशिश करूंगा वीडियो भी आए।